और बताओ जी कैसे हो तो ये वाला फार्म टूटने के बाद खाने का काफी ज़्यादा तकलीफ हो रहा है तो आज के वीडियो में हम लोग एक मल्टी क्रॉप फार्म बनाने वाले जिसके अंदर बहुत सारा क्रॉप्स हम लोग लगाएंगे और पूरा का बुड़ा आटोमेटिक काम करने वाला है वो तो चलो भाई आज का वीडियो सुरू करते तो इधर भाई ओफलाइन बैट के में धोड़ा सा एफके कर रहा था इधर एक छोटा सा रूम मेंने बना दिया भाई इसके अंदर घुसके हम लोग एफके कर रहते फड़ा फट इधर बोन मिल आ रहा था लेकिन इधर एक दिक्कत हो गया बाई जब मैं एफके कर रहा था तो इधर जॉम भी आके इन लोगो को निप्टा दिया भाई अधा ने भाई कैसे निप्टा दिया लेकिन निप्टा दिया भाई इन दोनों को तो मैं सोच रहा हूं भाई दो या फिर तीन बनाते एक होगा वीट फार्म अपना जो इधर वाला है उसके साथ साथ एक पटेड़ो फार्म भी बनाते और कारेट सोचते भाई कारेट बना ना दिया है और इधर अपना स्टोरेज भाई और जितना भी कुड़ा वगेरा होगा वह हम लोग इधर डालने वाले लावा के अंदर जल के तुरंत भाई कुड़ा जितना भी खतम हो जाएगा अभी इधर थोड़ा सा मेरे पास बोन पराई क्योंकि मैंने इधर बैठके थोड़ा सा एपके किया है तो बोन है थोड़ा सा तो बोन उठा लेते और आलू भी है थोड़ा सा और गाजर भी थोड़ा सा है तो यह वाला फार्म का मजा लेने के लिए अभी मेरे को इधर आना पड़ेगा और फिर इधर से वाई इसको ऑन कर देना है पहले जैसा ही यह इसका जो theme है, उसको हम लोग classic बना के भी खेल सकते, ये लो, ये classic बन चुका है, अंगर बार और ये वगरा नीचे आ चुका है, तो चलो बाई, काम चालू रखते, पहले काम करते, जितना भी अपने पास bone meal है, उसका use करते, और आलू और गाजर को multiple करते, उसके लिए मेरे को चाहिए होगा, दो observer and एक dispenser भी चाहिए होगा, और थोड़ा सा भाई, piston भी चाहिए होगा, ओ, इधर बहुत सारा glasses परा है मेरे पास, बे, वाउ, और इधर भाई, थोड़ा बहुत rail भी परा है, भाई, आज बहुत सारा मेरे को rail चाहिए होगा, चलो बाई, ये आगे अपन एक piston और मेरे को चाहिए होगा, एक dispenser and दो observer, या dispenser एक नहीं, dispenser मेरे को तीन चाहिए था, मैं भूल गया था भाई, अभी पानी को मेरे को इधर डालना है, उसके उपर डाल देना है, piston को ठीक है, इधर एक, देन इधर एक and इधर से एक dispenser, भूम हो गया भाई, तो एक observer जा आएगा, ऐसे, thank you very much, clock बिल्कुल तेयार है, देन इधर एक लगा दो and इधर भी एक लगा दो, हो गया काम खतम भाई, चलो भाई, कुछ इतना ही बोन मिल बन पाया, अभी एक काम करते हर एक के अंदर थोड़ा-थोड़ा बोन मिल डाल देते, मेरे को लगाना है और यह इतना है नहीं, यह हो गया अलग दिक्कत, वाव भाई, काम कर रहा था पता ने पीछे से कहां से क्रीपर आके फट गया भाई, से यह बाई, तो कुछ इतना आलू मेरे पास हुआ है, फिलाल के लिए काफी है, पता है विलेजर का इन्वेंटरी फुल नहीं होगा, लेकिन क साफ कर दिया है, और मेरे पास कुछ इतना सामान हुआ है, चलो, जितना सिट वगेरा मैंने रख लिया है, ठैंक यू वेरी मच, अभी क्या करना है, अभी मेरे को एक और विलेजर चाहिए होगा, लेकिन इधर एक ट्विस्ट है, यह वाला जो विलेजर है न, इसको मेरे को फार्मर बनाना है, और इधर ही रखना है, यह पहले से इधर का काम कर रहा था, तो इसके पास बहुत सारा सीट परा होगा, तो इसको मेरे को फार्मर बनाना है, और इधर को ही रखना है, तो एक काम करते हैं, पहले एक कंपोस्टर बना लेते, अभी बन गया भाई, यह बन बंदा ठीक है ले लो भाई इसके पास खाना नहीं है तो इसको ब्रीड करवाने के लिए थोड़ा सा खाना देना पड़ेगा यह देख लो पैर महों बच्चा लू हो चुका है और भूम भाई एक बच्चा भी आ चुका है तो एक विलेजर चाहिए था विलेजर तो आ चुक विलेजर को किडनाप कर लिया है इस बोट के अंदर नहीं तो यह लोग भाई बहुत चूचा कर रहे थे मेरे को यह पूरा जगा को तोरना है और दो लेवल तक नीचे लेके जाना है इस तरफ का मैंने कर दिया है इस तरफ हम लोगों ने दो ब्लोक खुदाई कर लिया है अब इस तरफ भी वही जेम करना है दो ब्लोक नीचे लेके जाना है चौलो भाई सारा का सारा पूरा एरिया को हम लोगों ने दो दो ब्लोक नीचे लेके आ गया और सब कुछ बिल्कुल सेट है अब ही बस मेरेको रेलवे ट्रैक्स चाहिए होगा मेरेको बहुत सारा पाव बना लिया अभी अपने आरण फार में चलते और थोरा सा रेलवे ट्रैक्स भी बना लेते लेट्स गो एक स्टैक के आस पास अम लोगों ट्रैक्स बना लिया और कूछ मेड़े बाई बास पराब यह देखते वाई कितना लगता है या इस पावर्ड रेल को एक्टिवेट करन मैं लगा दिया और अभी तो अभी इसकार आड़ा पावर्ट रेल को मेरे लगा दिया कुछ इधर तक भई और अभी आगे दरे आपके अपूरा इधर तक माई साम टाइम लगने वाला है तो चलो कर लेते फटा बढ़ा वी चोलो गड़्या को दिया अभी बस नीचे से ऐसे लिवर लगादेना है यार अगर रेट स्टूण टॉर्च अवथा तो इतना महनद नहीं करना पड़ता, मैरको और लिवर लगागे एक्टिवेट करते जाना है बस सारह का सारह पावड रेल चल चुका है लेट्स गो भूम भई हम लोगों ने साड़ा का साड़ा पावँरेल और रेल बिल्कुल अच्छे से लगा दिया है तीन-तीन पावँरेल हम लोगों दे यूस किया है ताकि माइन लुज की बिल्कुल नहां रुके भई अभी चारों साइट से इसको कवर करना है है चलो भाई साइड साइड में तो कवर कंप्लेट हो चुका है अभी रेलवे ट्रैक के ऊपर भी मेरे को ऐसा डट लगा देना है तो चलो भाई इसके साथ हम लोगों इसको पूरी तरीके से कवर कर दिया है अभी इसके अंदर हम लोगों खेती बारी कर सकते यह देख लो भाई यह वाला ड्राउन देख लो भाई काफी फ्रेंडली ड्राउन है यह मेरे को मान नहीं रहा है बिल्कुल भी ओके तो कुछ एक स्टेक के ऊपर हम लोगों ने वाई फैंस बना लिया है और कुछ इदर उदर थोड़ा सा हम लोगों ने स्टेयर भी लगा दिया अभी पानी देने का काम खतम करते बस हो जाएगा भाई एंड लेट्स गो भाई सारा का सारा स्टेयर के अंदर हम लोगों ने पानी डाल दिया है अभी बस फैंस से कवर करना है और बीच बीच में गाप दे देना है काम खतम भाई पूरा का पूरा फैंस के साथ हम लोगों ने कवर कर दिया इस जगा को और बीच बीच में मैंने गैप गैप देके भाई फैंस भी लगा दिया है इस तरब करेंगे वाई हुई उसके बाद पोटैटो आएगा और आखिर में आएगा वाई कैरेट ठीक है अभी क्या करना है फ पूरा का पूरा थे यार है अभी बाजू वाले खेत में काम करते चलो भाई ये वाला खेत भी पूरी तरीके से होई कर दिया मैंने अभी आलू लगा देते ये वाले खेत में और इसके उपर मेरे को एक छद भी बनाना पड़ेगा भाई वो आफलाइन बैटके मैं बना द देते जहलो चे गाजर भी लग चुका है अभी फड़ा फड़ा कलेक्षण चेंबर बना देते सारा का सारा कंप्लीट हो चुका है उसके लिए अपने को चाहिए होगा एक खांपर लगाना है तो पहले जो हाप पर वह कुछ इस तरब देखते वे ऐसे लगा देना है उसके बाद दूसरा hopper, इस hopper को देखते हुए मेरे को ice लगा देना है, काम खतम भई, उसके बाद क्या करना है, उसके बाद ये वाला ये निकाल लो भई, एंड ये वाला block भी निकाल लेते है एंड अपना comparator जो है वो कुछ इदर को लगा देते इसके उपर जाएगा अपना railway track, कुछ इस तरीके से हो चुका है भई, अभी अभी मेरे को ये वाला block निकालना है भई, भूम भई, इसके आगे जाएगा redstone torch इसके उपर जाएगा block ice है, कुछ इस तरीके से and देन इसके उपर जाएगा block and done, भई, हो चुका है काम खतम इदर का and इदर को लग जाएगा अपना दो-दो chest, हो चुका है काम खतम भई, अभी देखो ये वाला farm चलाने के लिए कुछ दिक्कत है भई, वो है भई अगर आलू का farm है, तो जो villager इस आलू वाले farm में काम कर रहा है उसको अपने को 8 stack आलू देना पड़ेगा, और अगर wheat का farm है तो फिर भई, 8 stack sit देना पड़ेगा, फिरी भई, नीचे hopper में अपना साबान जाएगा लेकिन अपने पास कोई भी चीज 8 8 stack तक तो नहीं है भई तो हम लोग क्या करने वाले, हम लोग नौर्मली विलेजर लोग का अंदर कर देते automatically धीरे धीरे भई, उनका inventory फुल हो जाएगा, कोई डेंसर नहीं है seed वाले बंदे का नहीं होगा, उसका देख लेंगे क्या करना है, लेकिन आलू और घाजर वाले बंदे का भई, automatically इन्वेंटरी फुल हो जाएगा, आखरी वाला बंदा जो है, वो आएगा कुछ इधर को ठीक है, अभी करना क्या है, अभी इनको जैसे हम लोग निकालेंगे, ये लोग अपने अपने जगा पे चले जाएगा, कोई डेंसर नहीं है गया वाई, सबके सब अपने काम में तो फड़ा फड़ अभी इनको पूरी तरीके से बंद कर देते वाई, अभी अपने को बस माइन कार विद होपर बनाना है, और नीचे छोड़ देना है, काम खतम भाई, तो माइन कार विद होपर भी जा चुका है, सारा का सारा काम खतम हो चुका है तो चलो इसी के साथ अपना फार्म बिल्कुल पूरी तरीके से त्यार है वाई तो इसी के साथ अपना आज का वीडियो इदरी खतम करते हैं हम लोगों ने बना लिया एक बहुती बहतरीन और बहुती ओपी लेवल का क्रॉप फार्म्स भाई बिल्कुल यह मज़दार क्रॉप्स मिलने वाला इदर से तो चलो आज का वीडियो इदरी खतम करते हैं आज का कॉमेंट अब दे है ये थैंक यू वेरी मच कॉमेंट करने के लिए तो चलो भाई टड़ा गुडबाई